Welcome to exam tak. आज है 30 जनवरी और 31 January 2021 से बनने वाले सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चन हम लोग इस वीडियो में करने वाले हैं। साथ में मैं आपको हर एक क्वेश्चन के साथ में डिटेल में एक्सप्लेनेशन भी बताऊंगा एंड साथ में आपको इंग्लिश की वोकेबलरी भी मिलेगी। लास्ट में आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है, तो पूरा वीडियो ध्यान से जरूर से देखिएगा। इसकी क्विज एंड पीडीएफ जो है आपको Telegram पर मिल जाएगी, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया, सो ज्वाइन कर लेना। स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। और आज का जो वीडियो है बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। मैं आपको बता दूं पहला ही क्वेश्चन कौन सा है। हाल ही में ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल द्वारा जारी भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक 2020 में भारत का स्थान कौन सा रहा है। और ये इंडेक्स जो है बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट वाला इंडेक्स है, कई बार इसमें एग्जाम से क्वेश्चन बना है। तो ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ये तो है ऑर्गेनाइजेशन जो कि इस इंडेक्स को जारी करता है। और कौन सा है ये भ्रष्टाचार पर ये इंडेक्स है, यानी कि करप्शन पर। और इसमें भारत की रैंक रही है 86 रैंक, जो कि काफी खराब है, बढ़िया नहीं कह सकते हम लोग, ठीक है ना। 86 रही है इंडिया की रैंक, जबकि 2019 में जो है 80 थी भ्रष्टाचार में रैंक, यानी कि भ्रष्टाचार में रैंक घटी है, कोविड के बीच में भी बढ़ी नहीं है। ये है 2020 का इंडेक्स जो कि अभी 21 में जारी हुआ है। आने वाले हर एक एग्जाम के लिए ये इंपॉर्टेंट रहेगा, आपको याद रखना है। अच्छा, 48 इंडेक्स जो है ना ये किस में रहा है, तो मैं आपको बता दूं अभी जो है एक आया था इनोवेशन इंडेक्स, उसमें भारत का 48 रैंक था, वो आपको इंपॉर्टेंट याद रखना। ये आप लोग देख सकते हैं पूरा का पूरा लिस्ट है, मैं आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट बता दूं। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल इसको जारी करता है। 180 देशों के स्थान में 180 देशों में जो है 86 रैंक जो है ये इंडिया की रही है, जबकि इंडिया के साथ साथ और 86 नंबर पर कौन से देश रहे, बुर्किना फासो, मोरक्को, पूर्वी तिमोर, ट्रिनिडाड और टोबैगो और टर्की। मतलब इन देशों की भी रैंक जो है 86 ही रही है इंडिया के साथ। तो वो तो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, आपको इंडिया की रैंक याद रही है, टोटल याद रखनी है। और लास्ट साल जो है भारत की 80 रैंक थी, इस साल है। अब टॉप देश आपको याद रखने हैं जो कि बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। न्यूजीलैंड और डेनमार्क जो है ना ये रहे हैं टॉप पर 88 स्कोर के साथ। इसमें क्या होता है ना, 100 का एक स्कोर होता है, यानी कि ऐसे समझ लो 100% का, जिनके 100 में से 100 नंबर आ गए उनमें करप्शन बिल्कुल भी नहीं है, जिनके बहुत कम आए उनमें करप्शन बहुत है। तो भारत के जो है 40% बने, ऐसे समझ लो, यानी कि भारत का स्कोर जो है ये 40 रहा है आउट ऑफ 100। तो भारत का स्कोर भी बिल्कुल भी 50 से भी नीचे है। अभी जो है थर्ड ग्रेड से पास हुआ है, ऐसे समझ लो भारत करप्शन में मामले में अभी भी भारत की हालत बहुत खराब है। डेनमार्क और न्यूजीलैंड का स्कोर 88 रहा है, आप लोग देख सकते हैं। और सबसे नीचे कौन रहा है, तो सोमालिया और दक्षिण सूडान, ये इनका स्कोर सिर्फ 12 है, ओनली 12। दक्षिण सूडान और सोमालिया दोनों ही अफ्रीका के देश है और यहाँ पर भ्रष्टाचार के मामले में बहुत ही खराब स्थिति है।
अगर बात की जाए अफ्रीका के इन दोनों देशों की। अब अगर बात की जाए ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की, तो ये कहाँ की है? जर्मनी, बर्लिन में इसका हेडक्वार्टर है, यानी कि जर्मनी की एक संस्था है ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल। इसकी स्थापना हुई थी 1993 में, ये याद रखना, अध्यक्ष याद रखने की जरूरत नहीं है। तो ये पूरी की पूरी आपको इतना इंपॉर्टेंट इस क्वेश्चन के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट अगर बात करें सेकंड क्वेश्चन की, ये भी बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। हाल ही में भारतीय सेना के उपाध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया है? तो अभी इंडियन आर्मी को मिल गया नया उपाध्यक्ष, एस के सैनी थे अभी तक उपाध्यक्ष, लेकिन अभी कौन बन गए? तो अभी बन गए चंडी प्रसाद मोहंती। बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट याद रखना है। एनडीए पास आउट है, आईएमए पास आउट है, और ये जो है अभी बन गए भारतीय सेना के नए उपाध्यक्ष, 31 तारीख से बन जाएंगे, लेकिन यही बनेंगे अगले नए उपाध्यक्ष। और हो सकता है मनोज मुकुंद नरवणे के बाद जो है यही आर्मी चीफ भी बने। तो यही अभी तक तो आपको ये याद रखना चंडी प्रसाद मोहंती के बारे में कि नए भारतीय उपाध्यक्ष बन गए नए भारतीय सेना के, ठीक है ना। और एस के सैनी जो है अभी रिटायर्ड हो रहे इकतीस तारीख से। मनोज मुकुंद नरवणे आपको पता ही होगा भारतीय सेना के अट्ठाईसवें जो है अध्यक्ष है, यानी कि सेना अध्यक्ष है। और अगर बात करें बिपिन रावत की, तो वो है भारत के पहले सीडीएस, आपको बहुत ज्यादा मोस्ट इंपोर्टेंट याद रखना, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट बात करें तीसरे क्वेश्चन की। हाल ही में ऑस्ट्रेलिया स्थित लोबी इंस्टीट्यूट द्वारा जारी कोरोना वायरस प्रदर्शन सूचकांक में अंठानवे देशों की सूची में भारत किस स्थान पर आए? तो अभी जो ऑस्ट्रेलिया सिडनी स्थित है लोवी इंस्टीट्यूट, इसने एक इंडेक्स जारी किया है कोरोना वायरस प्रदर्शन सूचकांक। कोविड नाइनटीन को निपटने के लिए इन देशों के बारे में अंठानवे देशों में सर्वे किया है। और इसमें जो मैं आपको बता दूं कौन सा देश, भारत की रैंक कितनी रही, तो 86 रैंक रही है, बहुत ही खराब रैंक है, कोई अच्छी रैंक नहीं है। टॉप पर है न्यूजीलैंड देश, जिसने सबसे पहले कोविड नाइनटीन से मुक्त होने की भी घोषणा की थी। न्यूजीलैंड, वियतनाम और ताइवान जो है ये है टॉप थ्री देश। इसके अलावा ब्राजील जो है इस लिस्ट में सबसे नीचे पर आए। ब्राजील में कोविड से भी हालत अभी भी अच्छी नहीं हुई है। और मेन बात क्या है, चाइना को इस लिस्ट में शामिल नहीं किया क्योंकि वहां पर कोई जो पब्लिकली डेटा जो है गवर्नमेंट के द्वारा कोई अनाउंस नहीं होता है और उन पे कोई बिलीव भी नहीं कर सकता। चाइना कोई डेमोक्रेटिक कंट्री नहीं है, ये आपको याद रखना है। भारत की रैंक जो है दोनों में 86 रही है। अभी इसमें जो है कोविड नाइनटीन में भी 86 है और भ्रष्टाचार में भी 86 है, तो आपको आसानी से याद भी रह जाएगी। इसके अलावा चौथा अगर बात की जाए तो ये फायर पावर इंडेक्स में भारत की रैंक फोर्थ रही थी, यानी विश्व का चौथा सबसे शक्तिशाली देश। सातवां कौन सा था, global climate risk index, risk index में भी सातवां बताया था, और 94 है वर्ल्ड हंगर इंडेक्स में। तो ये सारों सभी इंडेक्स आपको इंपॉर्टेंट याद रखना। बाकी टॉपिक बाय टॉपिक भी मैं वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा जरूर से, आप लोग सपोर्ट करते रहिए। अगर बात करें ऑस्ट्रेलिया की, क्योंकि ये ऑस्ट्रेलिया की इंस्टीट्यूट है, तो ऑस्ट्रेलिया की राजधानी क्या है, कैनबरा है ऑस्ट्रेलिया की राजधानी। मेलबोर्न, सिडनी ये सब मत करना, कैनबरा है ऑस्ट्रेलिया की राजधानी। अभी ऑस्ट्रेलिया के प्रेजेंट टाइम में स्कॉट मॉरिसन है प्रधानमंत्री, इंपॉर्टेंट याद रखना। मुद्रा है ऑस्ट्रेलियाई डॉलर। सबसे छोटा महाद्वीप पूछ लिया जाए तो ऑस्ट्रेलिया है, जबकि क्षेत्रफल के आधार पर अगर बात की जाए तो ऑस्ट्रेलिया छठा सबसे बड़ा देश है, ठीक है ना।
नेक्स्ट अगर बात की जाए चौथे क्वेश्चन की, हाल ही में एसबीआई के नए एमडी किसे नियुक्त किया? तो अभी जो है SBI State Bank of India के नए एमडी किसे नियुक्त किया है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्या आज तो भाई साहब क्या क्वेश्चन लिया ना, सभी के सभी क्वेश्चन मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स आपके एग्जाम में आने वाले क्वेश्चन है। ये ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल वाला, भारतीय सेना वाला, ये कोविड 19 इंडेक्स एंड चौथा है एसबीआई के नए एमडी के बारे में। सभी क्वेश्चन बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, सभी फ्रेंड्स को शेयर जरूर से करना वीडियो को। तो एसबीआई के नए एमडी कौन बने? स्वामीनाथन जानकीरमन और अश्विनी कुमार तिवारी, इन दोनों को ही एसबीआई के नए एमडी के रूप में अभी अपॉइंट किया है। अश्विनी कुमार तिवारी का नाम तो आपको याद ही होगा, जो एसबीआई कार्ड्स है ना उसके ये जो है एमडी एंड सीईओ थे। एसबीआई कार्ड्स जो है ये एसबीआई के अंडर में ही आती है, उसके ये जो है एमडी एंड सीईओ थे, अभी बन गए एसबीआई मेन एमडी, ठीक है ना, ये आपको याद रखना है। तो ए और बी जो है डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। एसबीआई में क्या ना, एक तो है अध्यक्ष, और अध्यक्ष प्रेजेंट टाइम में कौन है? दिनेश कुमार खारा। इनके अलावा चार होते हैं एमडी, चार चार एमडी होते हैं, जिस तरह से एलआईसी में होते हैं उसी तरह से। तो स्वामीनाथन जानकीरमन, अश्विनी कुमार तिवारी, इन दोनों का नाम याद रखना, ये लेटेस्ट अपॉइंट हुए हैं। बाकी अश्विनी भाटिया की भी अपॉइंटमेंट जो है अक्टूबर में हुई थी, इनका नाम याद रखना है। एंड इनके अलावा है सी एस शेट्टी। तो ये चारों ही नाम आपको याद हो गए, यही चारों हैं एमडी। और अध्यक्ष आपको मैंने आपको बता दिया दिनेश कुमार खारा जो है वो है इसके प्रेजेंट टाइम में अध्यक्ष एसबीआई के। एसबीआई की स्थापना कब हुई थी? 1 जुलाई को, इसीलिए जो है 1 जुलाई को एसबीआई डे भी मनाया जाता है, 1 जुलाई को डॉक्टर्स डे भी मनाया जाता है, 1 जुलाई को जीएसटी डे भी मनाया जाता है, ठीक है ना। और 1 जुलाई 1955 में जो है एसबीआई की स्थापना हुई थी, इंपॉर्टेंट याद रखना। नेक्स्ट अगर बात करें पांचवें क्वेश्चन की, ये भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हाल ही में गणतंत्र दिवस 26 जनवरी की परेड में किस राज्य की झांकी को पहला पुरस्कार मिला है? ट्रैक्टर रैली को नहीं मिला भाई साहब, आप ट्रैक्टर रैली मत कर लेना, ठीक है ना। ट्रैक्टर रैली जो हुई है ये लोकतंत्र पर मतलब बहुत ही ज्यादा चोट पहुंचाने वाली ये हुई थी कि हमारे लाल किले पर जो अटैक कर दिया इन लो, उन लोगों ने। अब गणतंत्र दिवस की परेड में जो है हर साल ये झांकी को जो है अवार्ड मिलता है, तो इस बार उत्तर प्रदेश की झांकी को पहला स्थान मिला है, आपको इंपॉर्टेंट याद रखना है। यानी कि उत्तर प्रदेश को पहला, त्रिपुरा की जो झांकी थी उसको दूसरा और उत्तराखंड की झांकी को तीसरा। टॉप थ्री याद रखना। बाकी मोस्ट ऑफ तो उत्तर प्रदेश ही पूछेंगे, और उत्तर प्रदेश में भी क्यों पूछेंगे, राम मंदिर की जो झांकी थी उसको मिला है पहला प्राइज, आपको बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट याद रखना, ठीक है ना। नेक्स्ट अगर बात करें छठे क्वेश्चन की, हाल ही में किस राज्य के यरवदा केंद्रीय कारागार से जेल पर्यटन पहल की शुरुआत की? तो अभी जो है महाराष्ट्र सरकार ने जेल पर्यटन पहल की शुरू की है, यानी कि आप जो है पैसे देंगे और जेल में घूम कर आएंगे, जेल में आपको एक्सपीरियंस मिलेगा कि जेल में कैसे लोग रहते हैं। अब जेल का एक्सपीरियंस कौन करेगा भाई साहब? तो महाराष्ट्र में मैं आपको बता दूं कई सारी ऐसी जेलें हैं जहां पर प्रसिद्ध जो भारत के इतिहासकार थे वो रह चुके हैं, वीर सावरकर हो गए, महात्मा गांधी, सुभाष चंद्र बोस, सभी बड़े बड़े नेता जो है ना ये अंग्रेजों के टाइम पे जो है इन जेलों में अपना समय बिता चुके हैं।
तो इसीलिए जो है महाराष्ट्र में कई सारी ऐतिहासिक जेलों के लिए जेल पर्यटन पहल की शुरुआत की है और उसकी शुरुआत की है पुणे के यरवदा केंद्रीय कारागार से। 150 साल पुरानी है। इसमें जो है महात्मा गांधी और बाल गंगाधर तिलक भी जो है इस जेल में अपना समय काट चुके हैं। तो इस जेल से शुरू की, यानी कि महाराष्ट्र सरकार बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन होगा महाराष्ट्र राज्य, ठीक है ना। अगर बात करें महाराष्ट्र की तो राजधानी क्या है? मुंबई है राजधानी। गवर्नर कौन है? भगत सिंह कोश्यारी जो है गवर्नर है और उद्धव ठाकरे जो है महाराष्ट्र के प्रेजेंट टाइम में सीएम है। नागपुर महाराष्ट्र की ग्रीष्मकालीन राजधानी है। पुणे की अगर बात की मुठा नदी के किनारे स्थित है पुणे, जहां पर यह यरवदा कारागार भी है, ठीक है ना। तो मुठा नदी पुणे याद रखना है, इंपॉर्टेंट कई बार एग्जाम में बनता है। मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स यरवदा केंद्रीय कारागार के बारे में, यहाँ पर लास्ट टाइम फांसी किसको दी गई थी, ये काफी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। तो मैं आपको बता दूं छब्बीस ग्यारह अटैक में आतंकी जो था ना कसाब, अजमल कसाब को यहाँ पर जो है नवंबर 2012 में लास्ट टाइम फांसी दी गई थी इसी जेल में, यरवदा सेंट्रल जेल में। तो यहाँ पर आप भी जा सकते हैं, घूम सकते हैं। नेक्स्ट अगर बात करें सातवें क्वेश्चन की, हाल ही में काजा कलास किस देश की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी है? तो अभी काजा कलास ये जो है किस देश की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी है? ये बनी है एस्टोनिया की पहली महिला प्रधानमंत्री। आपको याद रखना है एस्टोनिया कहां पर स्थित है? तो ये यूरोप में स्थित देश है। फिनलैंड तो आपने नाम जरूर सुना होगा, फिनलैंड के जस्ट नीचे यहाँ पर स्थित है एस्टोनिया देश, आपको इंपॉर्टेंट याद रखना, ठीक है ना। अगर बात किया एस्टोनिया की तो एस्टोनिया की राजधानी क्या है? तालिन है एस्टोनिया की राजधानी और मुद्रा है ऑस्ट्रेलिया की यूरो। आपको इंपॉर्टेंट याद रखना क्योंकि अधिकतर यूरोपियन कंट्रीज की मुद्रा यही है यूरो। इसके अलावा मैंने आपको बताया फिनलैंड की, तो फिनलैंड की प्रधानमंत्री कौन है? सना मरीन है, जो कि विश्व की सबसे युवा प्रधानमंत्री बनी थी, लास्ट टाइम बनी थी 2020 में सना मरीन। और स्वीडन की अगर बात की, स्टॉकहोम स्वीडन की राजधानी है। और स्वीडन की अगर बात की जाए तो नोबेल पुरस्कार जो है स्वीडन की ही एकेडमी देती है, स्टॉकहोम में दिए जाते हैं स्वीडन नोबेल पुरस्कार, ठीक है ना। नेक्स्ट अगर बात करें आठवें क्वेश्चन की, हाल ही में किसने पैंतीसवीं प्रगति बैठक की अध्यक्षता की? अब ये प्रगति बैठक क्या है तो मैं आपको बता दूं, प्रगति बैठक एक तरह से बैठक है जिसमें proactive governance and timely implementation, जो भी सरकारी योजनाएं चल रही है, जो भी सरकारी के काम चल रहे हैं सरकारों के अलग अलग स्टेट में, उनकी रिपोर्ट लेना, फीडबैक लेना और जल्दी से काम को पूरा करने के लिए जो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इसकी बैठक लेते हैं। और ये थी पैंतीसवीं प्रगति बैठक जिसकी अध्यक्षता किसने की है? तो नरेंद्र मोदी जी ने की है। अलग अलग मंत्रालयों के साथ ये बैठक होती है जिसमें उनके काम काजों की जो है पूरा लेखा जोखा जो है वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी खुद देखते हैं, ठीक है ना। तो ये आपको याद रखना है। नरेंद्र मोदी के बारे में क्या याद रखना, इनका लोकसभा क्षेत्र पूछते हैं तो है तो ये गुजरात के, लेकिन इन्होंने जो है लोकसभा चुनाव कहां से जीता है? वाराणसी उत्तर प्रदेश से जीता है, वो आपको याद रखना है। बाकी अगर बात करें अमित शाह का, तो गांधीनगर जो है ये है इनका लोकसभा क्षेत्र। और राजनाथ सिंह का कौन सा लोकसभा क्षेत्र है? लखनऊ, गोमती नदी के किनारे लखनऊ जो है नवाबों की नगरी, यहां से है राजनाथ सिंह सांसद, आपको इंपॉर्टेंट याद रखना, ठीक है ना। नेक्स्ट अगर बात करें अब है वोकैब का सेक्शन, जहां पर पांच वर्ड आपको वोकैब के मिलेंगे। पहला वर्ड कौन सा है? मॉलिफाई। मॉलिफाई का मतलब होता है पैसिफाई। अब पैसिफाई का मतलब तो आप लोग जानते ही होंगे, शांत करना होता है, ठीक है ना। किसी को भी शांत करना, स्थिर करना, उसको कहते हैं पैसिफाई। तो इसका मतलब है मॉलिफाई, पैसिफाई का मतलब होता है शांत करना।
यानी कि बिल्कुल मतलब किसी को भी गुस्सा उतार देना, शांत कर देना, ठीक है ना। इंटरपीड, नेक्स्ट है इंटरपीड यानी कि फियरलेस, निडर जो होता है, जिसको कोई भी डर नहीं लगता है वो उसको इंटरपीड कहता है, ठीक है ना। इंटरपीड यानी कि फियरलेस होता है या निडर होता है। इन वर्ड्स को जो है आप लोग यूज किया कीजिए, इंग्लिश की जो है न्यूज पेपर पढ़िए या फिर इंग्लिश की जो है न्यूज देखिए, ईडी न्यूज पर जो आता है आधे घंटे का प्रोग्राम, उससे आपको जो है ना कहीं ना कहीं आपको जो है आपके अंदर इंप्रूव दिखने को मिलेगा। नेक्स्ट है ऑटोनॉमी। ऑटोनॉमी का मतलब होता है सोवरेनिटी। सोवरेनिटी का मतलब होता है स्वतंत्रता यानी कि इंडिपेंडेंस। मैं आपको बता सकता हूँ इंडिपेंडेंस, तो वही होता है ऑटोनॉमी यानी कि स्वतः शासन, किसी के अंडर में नहीं रहना ऑटोनॉमी कहते हैं। चौथा है इनोवेशन। इनोवेशन आपने सुना होगा नवाचार, नवाचार इंडेक्स भी आता है, इनोवेशन इंडेक्स, तो वही है अल्टरकेशन, नव परिवर्तन, कुछ नया बनाना, तो नवाचार का मतलब यही होता है इनोवेशन। नेक्स्ट पांचवा कौन सा है? नेमोनिक। नेमोनिक का मतलब होता है रेमिनिसेंट यानी कि स्मरण शक्ति बढ़ाने वाली, जो स्मरण शक्ति बढ़ाते हैं आपका, यानी कि आपका माइंड जो है उसको और तेज करते हैं, ब्रिलियंट बनाते हैं, उसको कहते हैं नेमोनिक, ठीक है ना। तो पांचों वर्ड काफी अच्छे थे और अच्छे स्टैंडर्ड के वर्ड थे, mollify, intrepid, autonomy, innovation and mnemonic. तो पांचों वर्ड आपको याद रखने हैं। अब है कल का सवाल का आंसर एंड आज का मैं आपको बता दूं कल के सवाल का आंसर कौन सा है। भारतीय सेना के तीनों अंगों ने जो युद्धाभ्यास अम्फेक्स 21, ये कहां पर क्या है, ये क्या है अंडमान निकोबार में, जहां पर तीनों सेनाओं का ज्वाइंट बेस बना हुआ है। अंडमान निकोबार की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? सैडल पीक है। यहाँ पर बैरन द्वीप भी है जहां पर भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी है। इसका सबसे दक्षिणी बिंदु कौन सा है? तो इसका सबसे दक्षिणी बिंदु कौन सा है? तो वो है इंदिरा पॉइंट। इसकी राजधानी है पोर्ट ब्लेयर। ये सारी डिटेल आपको लिखनी थी कमेंट बॉक्स में। अब आज का क्वेश्चन कौन सा है, किसने 31 जनवरी तक चलने वाला भारत पर्व का शुभारंभ किया है? तो इसका शुभारंभ किसने किया है? कमेंट बॉक्स में आंसर लिखिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, Telegram चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।